हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे Syllabus के ऊपर UGC NTA NET Hindi या फिर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी आप कर रहे हो तो एग्ज़ाम के पूर्व Syllabus पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, क्या Syllabus पढ़ना चाहिए। आपको लग रहा होगा कि हमारा एग्ज़ाम तीन चार दिन बाद है तो आप Syllabus पढ़कर क्या करेंगे, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग पहले भी Syllabus पढ़ चुके होंगे। तो आप जानते हैं कि जो Syllabus होता है वो हमारा रोड मैप होता है किसी भी एग्ज़ाम का, गोल मैप भी उसे कहा जा सकता है, या फिर यूँ कहूँ कि वो घोषणा पत्र भी है। जैसे राजनीतिक पार्टियाँ अपना अपना घोषणा पत्र जारी करती हैं तो वो एक निर्धारित करती हैं कि हमको पिछले पाँच वर्षों में क्या-क्या काम करने हैं। वैसे ही हर एग्ज़ाम का जो Syllabus होता है वो ये निर्धारित किया जाता है कि क्या-क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। अगर आप UGC NTA NET की तैयारी लंबे समय से कर रहे हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं कि दो सेशन को मिलाकर एग्ज़ाम होने जा रहा है, तो कई विद्यार्थी बहुत दिनों से पढ़ रहे होंगे और बहुत सारा प्रैक्टिस भी कर लिए होंगे और उनको लग रहा होगा कि अब उनकी तैयारी कंप्लीट हो गई होगी। लेकिन एक चीज़ ध्यान में आप रखिए कि तैयारी कभी कंप्लीट नहीं होती है, हमेशा कुछ न कुछ कमी बनी रहती है और आखिरी समय तक हमें पढ़ते रहना चाहिए। यहाँ तक कि आपने देखा होगा कि एग्ज़ाम सेंटर के आसपास भी लोग पढ़ते हुए नज़र आते हैं, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि जो कुछ छूटा है या फिर रिवीजन करना है तो वो रिवीजन कर लें, ताकि अगर बिना रिवीजन किए हुए में से प्रश्न आ जाता है तो उनको पश्चाताप करना ना पड़े कि हमने इसको नहीं पढ़ा था। तो मैं आज यही कहना चाहूँगा कि आपका एग्ज़ाम भले नज़दीक आ गया है और मेरी जहाँ तक कोशिश थी पाठ्यक्रम के अनुसार मैंने बहुत सारे वीडियोज लेक्चर तैयार भी किए नोट्स के रूप में भी, और कोशिश ये थी कि आप उसको सुनें और देखें, क्योंकि सुनी और देखी हुई चीज़ें परमानेंट आपके दिमाग में बैठ जाएंगी। और वैसे कई कमेंट्स आते हैं कि आप पीडीएफ हमें प्रोवाइड करवाइए, तो भविष्य में पीडीएफ मिल जाएगा, लेकिन आप देखते होंगे कि बहुत सारे लोग प्रिंट आउट करके या फिर जहाँ से भी मैटर मिलता है उसको लेकर रख लेते हैं, पढ़ नहीं पाते हैं। तो उसी बहाने आप वीडियोज देखते हैं और सुनते हैं और नोट्स बनाते हैं, जो भी आपको मेन पॉइंट्स लगे, जो आपको लगे कि ये नई जानकारी है, उसके अनुसार आप अपना खुद का नोट्स बनाते हैं, तो वो ज़्यादा कारगर साबित होगा। ठीक है, अब तैयारी जैसा कि मैंने बोला कि कंप्लीट कभी नहीं होती है, लेकिन अपना आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए या उसका पता करने के लिए कि कितना है या फिर तैयारी कितनी पूरी हुई है, उसको चेक करने के लिए आपको पुनः परीक्षा के कुछ दिन पहले, लगभग एक सप्ताह पहले, Syllabus पे आना चाहिए और Syllabus को देखते हुए जो जो मेन मेन पॉइंट्स दिए गए हैं उन पॉइंट्स को अगर आप पढ़ रहे हैं और जो भी उसके आंसर्स हैं वो आपके दिमाग में धीरे धीरे उतर रहे हैं। उदाहरण के लिए मैं बताना चाह रहा हूँ कि जो आपका हिंदी साहित्य का Syllabus है ये कुल सात पेज का है और इसमें कुल दस इकाइयाँ हैं। अब दसों इकाइयों को अगर आप बढ़िया से Syllabus को रीड किए, क्योंकि परीक्षार्थी की पहली विशेषता होती है कि जिस एग्ज़ाम की तैयारी करने जा रहे हैं तो वे उस एग्ज़ाम के Syllabus को काफ़ी अच्छे से समझ लें कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। आमतौर पर जब आ, मैं अपने समय के प्रतियोगी छात्रों को देखता हूँ तो कई छात्र सेंटर पे मिलते थे या फिर एग्ज़ाम देने के बाद मिलते थे, बोलते थे कि मैंने Syllabus ही नहीं देखा था। तो इस तरीके का तो नहीं होना चाहिए, ये गंभीर परीक्षार्थी के लक्षण नहीं है। तो जब आप Syllabus देखें और चेक करने के लिए कि आपकी तैयारी कितनी कंप्लीट हुई है, तो एक एक इकाई को देखें और उनमें जो टॉपिक्स लगे हुए हैं उन टॉपिक्स को देखें और देखने के बाद अगर आपको हल्कापन महसूस हो रहा है, राहत मिल रही है या फिर आपके दिमाग को ठंडई पहुंच रही है, आ, उस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ रहा है, तो इसका मतलब है कि आपकी जो तैयारी है वो ठीक चल रही है। उदाहरण के लिए मैं फर्स्ट इकाई की चर्चा कर रहा हूँ जो है हिंदी भाषा और उसका विकास। अब इसमें हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। अब जैसे ही हिंदी के ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का मैं नाम ले रहा हूँ तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि प्राचीन भारतीय आर्य भाषा, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा, आधुनिक भारतीय आर्य भाषा, ये ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत आती हैं। अब प्राचीन आर्य भाषा के अंतर्गत कौन-कौन सी चीज़ें हैं, उसका समय कब से है, किस भाषा को उसमें शामिल किया गया है। फिर मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा कौन सी है, वो कितनी भारतीय आर्य भाषाएँ उसमें हैं, उनका समय कौन-कौन सा है, कौन उसके प्रवर्तक थे, प्रचारक थे। फिर आधुनिक भारतीय आर्य भाषा में आप चले आइए और फिर हिंदी के बारे में पढ़िए। दूसरा टॉपिक है कि हिंदी का भौगोलिक विस्तार। आप जानते हैं कि हिंदी कुल पांच उपभाषाएं हैं, तो उन पांचों उपभाषाओं में कुछ बोलियां भी हैं, लगभग अट्ठारह बोलियों का ये सब समूह है। तो किस भाषा के अंतर्गत कौन-कौन बोली शामिल है, तो जैसे ही आप इस टॉपिक्स को देख रहे हैं तो आपके दिमाग में आना चाहिए तुरंत। जब आना शुरू हो जाएगा कि पश्चिमी हिंदी में फला फला बोलियां हैं, पूर्वी हिंदी में ए बी सी यानी कि अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी हैं, तो मानिए कि आपकी तैयारी ठीक चल रही है। फिर आ गया देवनागरी लिपि या फिर भारत राजभाषा के रूप में हिंदी की संवैधानिक स्थिति। तो जो अनुच्छेद दिए गए हैं वो आपके दिमाग में तुरंत आने चाहिए कि तीन सौ तैंतालीसवें अनुच्छेद में क्या है, तीन सौ चौवालीसवें में क्या है। तो अब क्योंकि तैयारी लगभग आप लोगों के अंतिम दौर में चल रही है, तो Syllabus जब आप देखेंगे तो धीरे-धीरे जो चीज़ें छूटी हुई हैं, जिस पे आपका ध्यान नहीं गया, आपने बहुत सारा प्रैक्टिस भी कर लिया, खूब सारे नोट्स भी पढ़ लिए, लेकिन Syllabus में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो छूट ही जाती हैं। तो Syllabus को हमेशा आपको अपने पास रख के रखना चाहिए ताकि छूटे हुए पॉइंट्स भी आपको उस पर एक नज़र पहुंच जाए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पढ़ना है। चार पाँच दिन जो बचा है उसमें आप एक घंटे अपने Syllabus को देखेंगे, Syllabus के कौन कौन से पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स पे आप कितना जो भी पढ़ रहे थे वो आप कवर कर चुके हैं। इकाई दो की अगर चर्चा करें तो इकाई दो आपके पूरे Syllabus का एक तरीके से प्राण कहा जा सकता है, ठीक है। इसमें इकाई चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस ये इकाइयाँ भी शामिल हैं, यानी कि हिंदी साहित्य का इतिहास है तो ये पूरा संपूर्ण एक तरीके से हिंदी साहित्य का जितना भी अंग है वो सब इसमें शामिल है, तो ये सारे लोग जानते हैं। अगर हम बात करें हिंदी साहित्य इतिहास दर्शन की तो आ, कुछ वीडियोज मेरी हैं इस पर, आप प्लेलिस्ट में उसको देखे भी होंगे, नहीं देखे हैं तो एक, एक बार ज़रूर समय निकाल के उसको देखिए। अगर साहित्य इतिहास लेखन की पद्धतियों पर चर्चा करें तो चार पांच पद्धतियां हैं, उन पद्धतियों को आप ध्यान में रखिए। काल विभाजन की बात की जाए तो गार्सद तासी से लेकर नीरजा माधव जो आखिरी हिंदी साहित्य की इतिहासकार मानी जा रही हैं, जो 2013 में उनकी एक किताब आई थी नीरजा माधव की, और ये आकाशवाणी केंद्र में आ, काम भी कर कर चुकी हैं, ठीक है। तो गार्सद तासी से लेके जो आखिरी समय के इतिहासकार हैं, पूरा आपको क्रम वाइज आपके दिमाग में आना चाहिए। अब जो नोट्स में था, वीडियोज लेक्चर में था, इधर उधर था, वो सब अब ख़त्म। आपका दिमाग कितना उसको कैच किया है वही आपका सब कुछ है, ठीक है। इसके बाद हिंदी साहित्य की गद्य विधाएं हैं, जिसमें कि उपन्यास, नाटक, कहानी, निबंध, आलोचना, ये सब दिया हुआ है। तो जैसे मैं उपन्यास बोलूँ तो आपके दिमाग में तुरंत परीक्षा गुरु से लेके जो सन 2000 के आसपास तक का आपको पढ़ना है तो उस तक की रचनाएं आपके दिमाग में आ जानी चाहिए और अलग-अलग विषय वस्तु पर जो लिखी गई हैं। और आगे चलकर आप देखेंगे तो एक उपन्यास का खंड ही लगा है, उसमें जो भी तेरह चौदह उपन्यास पढ़ने हैं, फिर कहानी का सेक्शन है, इसी तरीके से नाटक का है। तो कहने का मतलब ये है कि जो कुछ आपने पढ़ा है वो आपके दिमाग में कितना बैठा हुआ है वो आप चेक करने की ज़रूरत है, और ये चेक होगा Syllabus के अनुसार। तो मुझे लगा कि एक बार आप लोगों को ज़रूर इस तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाहिए कि पढ़ाई हो चुकी है, बहुत सारी हो चुकी है पढ़ाई, लगातार आप लोग कर रहे हैं और अलग-अलग जगहों से आप मैटर्स को इकट्ठा करके और परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे, लेकिन Syllabus ज़रूर देखिए। Syllabus देखेंगे तो एक अलग तरीके का आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा और जो टॉपिक्स आप छोड़ दिए होंगे, जिनको आप हल्के में ले रहे होंगे, कई बार वही परीक्षा में परीक्षा में क्या होता है कि एक दो नंबर से आपका रिजल्ट रुक भी जाता है। कई बार जब हम छोटे हुआ करते थे तो लोग कहते थे कि मेरा एक नंबर से रुक गया है, तो लगता था कि ये भुलवा रहा होगा, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। कई लोगों का एक एक नंबर से रुकता भी है, कई लोगों का पॉइंट से भी रिजल्ट से रुक जाता है। जैसे अभी जिस एग्ज़ाम में हम सेलेक्ट हुए, यानी कि बीपीएससी के थ्रू असिस्टेंट प्रोफेसर्स के एग्ज़ाम में, तो एक हमारे सीनियर थे, उनका पॉइंट टू जीरो से रिजल्ट से रुक गया, यानी कि सेवेंटी सिक्स पॉइंट टू जीरो कटअप गई थी और उनका सेवेंटी सिक्स था। तो इस तरीके से भी लोगों के रिजल्ट रुके हैं। तो कहने का मतलब ये है कि Syllabus ऐसा नहीं है कि आप जब फॉर्म भर रहे हैं या फिर पहली बार कभी देख लिए तो देख लिए और फिर उसको पूरे अपने किताबों के ढेर के अंदर छिपा कर रख दिए हैं, नहीं, उसको हमेशा स्वतंत्र रूप से अलग रखिए और समय-समय पर उसको देखते रहिए, तब आपकी तैयारी और अच्छी मानी जाएगी। उम्मीद है कि इस छोटे से टॉपिक्स पर मेरा ध्यान गया और मुझे लगा कि ये आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरी है और ये एडवाइस आप सभी को अच्छी लगी होगी। इसी तरीके से जो भी मन में आएगा आपके लाभ के लिए उस विषय पर मैं अपना लेक्चर तैयार करके प्रस्तुत होता रहूँगा। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए और ढेर सारे आप लोग कमेंट्स करते हैं, जो जो कमेंट्स करते हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद और बाकी जो देखते हैं उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद और अपने से जो भी इस चैनल का प्रचार प्रसार कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत बहुत थैंक्स। तो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।